हमारे साथ खास बातचीत में मौजूद हैं कांग्रेस के अच्छे वक्ता और अच्छे लीडर। पहले हम बोलते थे आम आदमी के अच्छे वक्ता और अच्छे लीडर, लेकिन अब ये खास कांग्रेस के हो चुके हैं। हमारे साथ manojrathi खास बातचीत में मौजूद हैं, इनसे खास बातचीत करेंगे। इतनी सालों तक आम आदमी के साथ रहे तो आम आदमी को छोड़ क्यों दिया? अब कांग्रेस के वक्ता और लीडर कहेंगे
तो कांग्रेस के नेता कहांगे, अच्छा भी लगेगा क्योंकि हमने congressparty की सदस्यता ले ली, congressparty ज्वाइन कर ली बहन kumariselja के नेतृत्व में। मैंने तो साफ कह दिया था पहले दिन ही कि मेरी राम जो है वो बहन kumariselja है, मैं उनका हनुमान।
कब तक इसी मुख से आप आम आदमी के गुणगान कर रहे थे, कांग्रेस के बीजेपी के लगातार आप बुराई कर रहे थे, आज इसी कैमरे के सामने इसी मंच पे आप aamaadmiparty की भी बुराई शुरू करेंगे।
aamaadmiparty को बुरे टाइम में जीवित भी रखा, लेकिन हमने देखा कि aamaadmiparty को कुछ नेताओं ने खत्म कर दिया, बड़ा जी दुख पाया। aamaadmiparty छोड़ी उस दिन बड़ा दुख होया। ऐसे नेता जिनको राजनीति की नॉलेज ही नहीं है, उन्होंने aamaadmiparty को एक कंपनी बना दिया, न कि पार्टी। हरियाणा के अंदर आपने देखा कितने लोग पहले जुड़े, सारे छोड़ गए, और अब तो कोई जुड़ना चाहता ही नहीं, एक आदमी जुड़ना नहीं चाहता। क्या कारण है? जब हमने नेताओं को ये बात बताने का प्रयास किया, हमारे प्रभारी जो यहाँ लगे हुए हैं उनका समय भी हमें एक महीने तक नहीं मिला, नहीं दिया टाइम, नहीं दिया तो भाई बात सुन लो। जब तंग हो गया हमें तो किसी साथी ने कह दिया, और एक कांग्रेस की हमारी, अ, साथी था हमारा, उसने मारता ही कहा कि भाई अब बात सुन लो, बहन जी जो हैं वो आपको एक मिनट में टाइम देंगे। मैं तो ट्राई करूं था, ट्राई करूं था, फोन करते बोले जी अभी आ जाओ। देखो उनका बड़पन है, इतनी बड़ी नेता है, और मेरे को तुरंत बुलाया और तुरंत पार्टी ज्वाइन करवा दी। बात सुन लो, अगर नहीं संभले तो aamaadmiparty खत्म हो जाएगी। मैं तो भगत सिंह हूं, मैं तो वो हूं aamaadmiparty का। मैंने अपने आप को aamaadmiparty से बाहर करके और पार्टी के नेताओं को संदेश दिया ताकि और कार्यकर्ताओं की सुन ले पार्टी। और देखो ये कल्चर बिल्कुल गलत है। हरियाणा में इस कल्चर को अपनाने वाला कोई भी पार्टी आज तक कामयाब नहीं हुई।
कांग्रेस में अचानक जाना तो बनता नहीं है, कुछ न कुछ तो आपकी बात जो पहले से भी हुई होगी थोड़ी बहुत, या फिर पहले इरादा होगा जाने का, या कहीं ना कोई आपको चुनाव लड़ने का लालच होगा, कहीं ना कहीं कांग्रेस में जाके चुनाव लड़ेंगे, आम आदमी जीत नहीं सकती, कांग्रेस से फाइट में है, जीत सकती है।
कि कोई और पार्टी थी नहीं ऐसी जिसमें हम चले जावां। बीजेपी का देखो भाई हम घोर खिलाफ है, तो फिर वहां तो जाने का मतलब है नहीं। उसके बाद बच गया कौन? कांग्रेस बच गई।
kumariselja कांग्रेस की सबसे दबंग नेता है, आप मेरी इस बात को नोट करें। और एक बात आज मैं बता दूं जिस बात का मन पता है और प्रदेश के हजारों लोगों को पता है, मैंने प्रदेश की जनता से ये बात सुनी है, अगर हरियाणा प्रदेश को बचाना है ना आपने तो kumariselja को सीएम बनाना पड़ेगा। मैं आज आपको बताऊं, विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस एक तरफा चुनाव जीतेगी, इस प्रदेश की सीएम kumariselja जी होंगे।
हुड्डा साहब कहाँ?
हुड्डा साहब भी कांग्रेस में रहोगे,
लेकिन वो तो सीएम के चेहरे पर करें, वो हैं और सबसे बड़ा चेहरा है, हुड्डा के बगैर कांग्रेस नहीं, हुड्डा चलेगा तो कांग्रेस खत्म हो जाएगी हरियाणा से।
हुड्डा साहब ने दो योजना बहुत अच्छा राज कराया और उनकी उम्र के हिसाब से अब, अब मैंने लगा भाई हाँ हाँ
आराम करना चाहिए। ये ग्रुप अलग है, इनकी कोई चलने वाली नहीं है, इनके धरातल पे कोई, कोई मतलब बगैर बगैर बातें चल।
है ही नहीं ग्रुप कांग्रेस में। कांग्रेस एकजुट थी, एकजुट है, मन्ना तो लगे को नहीं, एकजुट नहीं रहोगी। जनता की आवाज जो है ना वो क्या है, आपने उसकी तो सुननी पड़ेगी ना। जनता की आवाज आज सेलजा जी हैं।
जनता की आवाज तो ये भी है ना, सोनिया गांधी राहुल गांधी को पार्टी छोड़ के बाहर होना चाहिए, कोई नए चेहरे को पार्टी में लेके आना चाहिए, उसके बाद बीजेपी कहीं सामने नहीं ठहरेगी।
ये तो बीजेपी वाले दुष्प्रचार कर रहे हैं ना, बीजेपी चाहती है कांग्रेस खत्म हो जाए, लेकिन ऐसा होगा नहीं। इस प्रदेश और देश के अंदर काफी मजबूत है। मैं बताऊंगा, ये लोकसभा में जीतेगी कांग्रेस गठबंधन इंडिया और एनडीए गठबंधन बुरी तरह हारने ला रहे हैं, इसलिए मोदी को दस्त लग रहे हैं।
कौन सी कांग्रेस, कौन सा इंडिया गठबंधन, समझ में नहीं आ रहा। आप अकेले खुद अपने लेवल पे चुनाव नहीं लड़ सकते और कहते हैं कि हम एक तरफा माहौल है, एक तरफा आ रहे हैं। नमस्कार, स्वागत आपका haryananews24 पे। मैं हूं munnalamba, मेरे सहयोगी munnalamba के साथ हमारे साथ खास बातचीत में मौजूद हैं कांग्रेस के अच्छे वक्ता और अच्छे लीडर। पहले हम बोलते थे आम आदमी के अच्छे वक्ता और अच्छे लीडर, लेकिन अब ये खास कांग्रेस के हो चुके हैं और aamaadmiparty में काफ़ी वर्षों तक सींचा रहे, अब ये कांग्रेस में चले गए हैं। हमारे साथ manojrathi खास बातचीत में मौजूद हैं, इनसे खास बातचीत करेंगे। इतनी सालों तक आम आदमी के साथ रहे तो आम आदमी को छोड़ क्यों दिया, ये भी जानेंगे। और कांग्रेस में किस वजह से गए हैं, चाहते क्या हैं manojrathi, कहीं बड़ा निशाना तो नहीं है, ये भी जानेंगे। और ऐसी क्या कमियां लगी इतनी साल बाद गुणगान करते करते कांग्रेस में पहुंच गई है। rathi साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है haryananews24 पे।
बहुत बहुत धन्यवाद सभी भाइयों का, धन्यवाद।
rathi साहब, अब कांग्रेस के वक्ता और लीडर कहें अब?
बिल्कुल कांग्रेस में है तो कांग्रेस के नेता कहावांगे, अच्छा भी लगेगा, क्योंकि हमने congressparty की सदस्यता ले ली, congressparty ज्वाइन कर ली बहन kumariselja के नेतृत्व में। अब तो यहीं रहना है। और मैं तो साफ कह दिया था पहले दिन ही कि मेरी राम जो है वो बहन kumariselja है, मैं उनका हनुमान हूँ।
क्या बात है जी, rathi साहब के सुर एकदम ऐसे बदले कि पूरा देश देख रहा है। ये rathi साहब हो क्या रहा है? इतनी साल तक aamaadmiparty ने आपको मान सम्मान सब कुछ दिया और कब तक इसी मुख से आप आम आदमी के गुणगान कर रहे थे, कांग्रेस के बीजेपी के लगातार आप बुराई कर रहे थे, आज इसी कैमरे के सामने इसी मंच पे आप aamaadmiparty की भी बुराई शुरू करेंगे तो क्या कहेंगे?
जो, जो बात सही है वो सही कहते हैं। aamaadmiparty में सालों तक मैं रहा, चुनाव भी लड़ा मैंने aamaadmiparty को, और aamaadmiparty को बुरे टाइम में जीवित भी रखा। लेकिन हमने देखा कि aamaadmiparty को कुछ नेताओं ने ख़त्म कर दिया, बड़ा जी दुख पाया। aamaadmiparty छोड़ी उस दिन बड़ा दुख होया, बहुत दुख होया। और मैं arvindkejriwal जी की तो बहुत इज्जत करता हूँ, आज भी, आज भी मैं अपने आप को उसका सेवक मानता हूँ। लेकिन वो तो अकेले नेता रह गए, उसके नीचे जो नेता थे उन्होंने aamaadmiparty को समाप्त कर दिया, aamaadmiparty को ख़त्म कर दिया। नहीं तो पंजाब में जब लहर आई तो खूब लोग aamaadmiparty के साथ जुड़ने के लिए तैयार थे और जुड़ने भी लाग रहे थे। लेकिन ऐसे नेता जिनको राजनीति की नॉलेज ही नहीं है, उन्होंने aamaadmiparty को एक कंपनी बना दिया, न कि पार्टी को। स्वतंत्रता छोड़ी नहीं हरियाणा में। हरियाणा के अंदर आपने देखा कितने लोग पहले जुड़े, सारे छोड़ गए, और अब तो कोई जुड़ना चाहता ही नहीं, एक आदमी जुड़ना नहीं चाहता। क्या कारण है? जब हमने नेताओं को ये बात बताने का प्रयास कराया कि भाई ये गड़बड़ है और इन चीज़ों को आपने दूर करना पड़ेगा, और मरोड़ यहाँ चलती नहीं है। हरियाणा के कुछ नेता हैं जो प्रभारी वगैरह बन रहे हैं, मरोड़ कर रखते हैं, पूरी एटीट्यूड पूरा रखते हैं वो, और एटीट्यूड हरियाणा की जनता ने किसी का छोड़ा ही नहीं। यह बात बताने के लिए और कई बातें हम बताने के लिए जब नेताओं के पास गए और उनसे समय मांगे मिलने का, तो समय नहीं मिला। मैं केजरीवाल के समय की बात नहीं करता, वो तो बहुत बिजी रहते हैं, उसका समय मेरे को, मेरे जैसे छोटे कार्यकर्ता को ना भी मिले कोई बात नहीं, कोई दुख भी नहीं है। लेकिन हमारे प्रभारी जो यहाँ लगे हुए हैं उनका समय भी हमें एक महीने तक नहीं मिला। जब वो हम चक्कर काटते रहे, समय नहीं मिला, चक्कर काटते रहे, समय नहीं मिला, और मेरे लिए कुछ नहीं मांगा मैंने, भाई manojrathi अपने लिए कुछ मांगने जानता हो, क्योंकि मैंने पता था जो चाहिएगा वो मिल जाएगा। लेकिन मैंने ये देखा था कि पार्टी तो खत्म होने लग रही है, गलत नीतियों के कारण पार्टी खत्म होने लग रही है। हम बार बार कहे थे कि एस वाई एल का मुद्दा जो उठाने लग रहे हैं उस पर हरियाणा के प्रवक्ता, हम हरियाणा के रहने वाले, तो हमने एस वाई एल का पानी चाहिए, हम तो ये बात करेंगे, हम पंजाब को डिफेंस थोड़ी करेंगे। तो हमने कई बातें उनको बताई कि हरियाणा के अंदर पानी की सख्त जरूरत है और आप इस बात के लिए हाँ भर दो भाई, तारक की तकलीफ है।
मामला तो केंद्र का है। और मैं ये बात कहने लगा कि देखो भाई, मुख्य प्रधानमंत्री यो कहीं ना कहीं रोल कर रहा है, लेना कौन चाहे पानी, क्यों नहीं लेना चाहे कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया तो प्रधानमंत्री फोर्स लगा और अपना नहर खुदवा दे, क्या दिक्कत है? ताकत से ही होगा। दो भाई आपस में लड़ते हो तो फैसला तो बाबू करेगा ना, या दोनों भाई तो कौन नहीं करें, वो तो ज़्यादा मांगेगा, वो ज़्यादा मांगेगा, और बाबू ने फैसला कर दिया भैया नहर का पानी दिया जाए, नहर खोद दी जाए। फिर वो इसको इम्प्लीमेंट करने वाले जो चाचे ताऊ हैं मोदी जैसे, वो करने कौन लग रहे? तो इसमें कहीं ना कहीं दोष जो है बीजेपी सरकार का भी है और aamaadmiparty के जो हरियाणा के नेता हैं वो उस पर गोलमाल बयान देने लग रहे हैं। मैं उनको गोलमाल बयान देने की जरूरत को नहीं, ठोक के नु कहो भाई हमने पानी चाहिए है और हम पंजाब को कहेंगे पानी देवा। हरियाणा में काफ़ी एरिया सूखा पड़ा है। एक मामला तो ये था, और दूसरा मामला मुख्य तौर पर यह था कि aamaadmiparty खत्म होने लग रही थी, दिन प्रतिदिन लोग टूट टूट के जाने लग रहे थे। इस बारे में हम नेता से मिलना चाहते थे। जब हम चक्कर काटते रहे, नेता मिला ही नहीं, एक महीना बहुत होता है जी, बार बार फोन टाइम लेना, फिर टाइम नहीं मिलना जी, पाँच दिन को मिला जी, बिजी है जी, है तो सांसद ही केवल है, लेकिन नहीं दिया टाइम, नहीं दिया तो भाई बात सुन लो, जब तंग हो गया हमें तो किसी साथी ने कह दिया, और एक कांग्रेस की हमारी, अ, साथी था हमारा, उसने मारता ही कहा कि भाई अब बात सुन लो, बहन जी जो हैं वो आपको एक मिनट में टाइम देंगी। मैं तो ट्राई करूँ था, ट्राई करूँ था, फोन करते बोले जी अभी आ जाओ। देखो उनका बड़पन है, इतनी बड़ी नेता है, और मेरे को तुरंत बुलाया और तुरंत पार्टी ज्वाइन करवा दी। तो मेरी आत्मा मानी भाई ठीक है, मेरे को यहीं जाना चाहिए, जो नेता मान सम्मान देवे है वहाँ जाना चाहिए। कार्यकर्ता को क्या चाहिए, एक कार्यकर्ता को मान सम्मान चाहिए। इसीलिए हमने तुरंत फैसला लेके aamaadmiparty छोड़ दी। और यहाँ आगे बात सुन लो, अगर नहीं संभले तो aamaadmiparty खत्म हो जाएगी। मैं तो भगत सिंह हूँ, भगत सिंह ने अपने देश के एक युवा क्रांतिकारियों में, अ, आज़ादी की आग लगाने के लिए खुद को फांसी पर चढ़ा लिया था, नहीं तो भगत सिंह बच जाता। अगर वकील खड़ा करता तो भगत सिंह बच जाता। मैं तो वो हूँ aamaadmiparty का, मैंने अपने आप को aamaadmiparty से बाहर करके और पार्टी के नेताओं को संदेश दिया ताकि और कार्यकर्ताओं की सुन ले पार्टी, जो कार्यकर्ता पार्टी में रहना चाहो उनकी सुने और बदलाव भी वो करेंगे तो उनको बहुत फायदा होगा। जब बदलाव नहीं करेंगे तो धीरे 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 ट्रेन खाली हो जाएंगी।
rathi साहब चलो बहुत अच्छी बात है, आपको मान सम्मान नहीं मिला, आपको समय नहीं मिला, एक महीने चक्कर काटते रहे। प्रभारी है कौन?
sandeeppathak जी हैं, राज्यसभा सांसद है, वो प्रभारी हैं।
sandeeppathak.
वो चलो केजरीवाल का समय तो नहीं मिलता, मैं मानता हूँ भाई बहुत बिजी हैं, बहुत समस्याएं हैं, लेकिन उनका समय तो चौबीस घंटे मिलना चाहिए, फोन करते ही तुरंत बुलाना चाहिए, आ जाए भाई, लेकिन नहीं मिले तो देखो। और मैं तो इसीलिए गया हूँ ताकि बाकी लोगों को समय मिले।
तो आम आदमी सभी के साथ ऐसा ही हो रहा है, आप जैसे लीडर के साथ ऐसा हो रहा है। sandeeppathak जी आपके जो प्रभारी हैं, आपके साथ ऐसा कर सकते हैं, एक डेढ़ महीने तक गोल गोल घुमा सकते हैं। तो आपसे जो आप जैसा आक्रामक तेवर वाला नेता आम आदमी के पास कोई है ही नहीं, या तो नवीन जैन थे या फिर आप थे, दो लीडर थे। अब दोनों जो प्लेटफॉर्म पे रखते थे बात, कोई रहा नहीं। अब आम आदमी का तो ग्राफ नीचे गिरता जा रहा है, एक विकेट और गिर गया, अब नवीन जैन पहले जा चुके हैं। तो अब छोटे जो कार्यकर्ता बचे हैं उनके लिए
अब सुनेंगे ना, अब मेरे जैसे आदमी गए हैं तो उनको पता चले भाई क्यों गए हैं, तो मेरे हिसाब से सुननी चाहिए उन्हें। सुनेंगे तो पार्टी बच जाएगी, अगर कार्यकर्ताओं की बात नहीं सुनेंगे तो पार्टी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। ये तो लांबा साहब आपका मैं मुंह पे कहूँ, न मैं न किसी की लाग लपेट, न मैं न किसी का डर, मैं तो साफ कहूँ। और देखो मेरे जैसे एक पार्टी के नेता से नहीं मिलते तो साधारण कार्यकर्ताओं को तो मिलना मुश्किल है, नामुमकिन मानूँ मैं तो। किसी नेता से मिलना मिलते नहीं मेरे हिसाब से, तो जो मन ने आइडिया लग गया उसके हिसाब से तो भाई मिलता नहीं किसी से। और देखो ये कल्चर बिल्कुल गलत है। हरियाणा में इस कल्चर को अपनाने वाला कोई भी पार्टी आज तक कामयाब नहीं हुई, ये सत्य है।
तो ये कांग्रेस को कैसे चुन लिया आपने? कांग्रेस का आपका और बीजेपी का 36 का आंकड़ा था। अब कांग्रेस में अचानक जाना तो बनता नहीं है, कुछ न कुछ तो आपकी बात जो पहले से भी हुई होगी थोड़ी बहुत, या फिर पहले इरादा होगा जाने का, या कहीं ना कोई आपको चुनाव लड़ने का लालच होगा, कहीं ना कहीं कांग्रेस में जाके चुनाव लड़ेंगे, आम आदमी जीत नहीं सकती, कांग्रेस से फाइट में है, जीत सकती है ऐसा।
देखो एक सत्य है, लालच तो सभी को होगा, मैं झूठ कौन बोलूँ आपका चैनल में बैठ के, लालच तो है हर आदमी को, यही तमन्ना है भाई मैंने चुनाव लड़ना है, एमएलए बनना है। तो मेरे, मेरे में मेरे भी तमन्ना है कि मैंने चुनाव लड़ना है और एमएलए बनना है। लेकिन एक सत्य भी है कि कोई और पार्टी थी नहीं ऐसी जिसमें हम चले जावां। बीजेपी का देखो भाई हम घोर खिलाफ है। जब मैं 2016 में जिला पार्षद बने थे तब भी हमने बीजेपी को मना कर दिया था भाई आपको तो वोट कौन डाला, हम चाहे कुछ भी हो जाओ, चाहे भाई वहाँ हमने जाना ही नहीं है, वहाँ हमारी विचारधारा मेल खाती ही नहीं, तो फिर वहाँ तो जाने का मतलब है नहीं। उसके बाद बच गया कौन? कांग्रेस बच गई। और कांग्रेस में मैंने खूब गहराई से मैंने देखे हैं, बहन kumariselja को मैं सालों से जानूं, क्योंकि hisar के रहने वाले हैं, सालों से उनको फॉलो करूं, सालों से उनसे मिलते रहे हैं, उनसे जान पहचान है, तो उनको पसंद करते हैं हम, बहुत ईमानदार और दबंग नेता है। kumariselja कांग्रेस की सबसे दबंग नेता है, आप मेरी इस बात को नोट कर लो, और सबसे विश्वास पात्र भी नेता है। आज तक आपने सुना कभी kumariselja के बारे में कांग्रेस में नहीं रहेगी? कभी सुना है? कांग्रेस की ईमानदारी से सेवा करने वाला अगर कोई पूरे प्रदेश के अंदर नेता हरियाणा प्रदेश में, तो बहन जी kumariselja है। congressparty कुछ भी ना दो तो भी बहन जी यही काम करेंगी, और सब कुछ मिलेगा तो भी बहन जी यहाँ काम करेंगी। ऐसा ईमानदार नेता कहाँ मिलेगा? और उसके साथ हम काम करेंगे तो हमारे साथ भी ईमानदारी होगी। ईमानदार नेता हमेशा अपने वर्करों के साथ ईमानदारी से काम करता है। और एक बात आज मैं बता दूं, जिस बात का मन ने पता है और प्रदेश के हजारों लोगों को पता है, मैंने प्रदेश की जनता से ये बात सुनी है, अगर हरियाणा प्रदेश को बचाना है ना आपने, तो kumariselja को सीएम बनाना पड़ेगा।
दबंग नेता है, ईमानदार नेता है, लोभ लालच से दूर है। जो नेता लोभ लालच से या किसी के दबाव से दूर हो, या किसी ईडी से डरता न हो, न सीबीआई से डरता हो, न खट्टर से डरता हो, न मोदी से डरता हो, वो आदमी प्रबंध कर सकता है बीजेपी के भ्रष्ट नेताओं का, उनको जेल भेज सकता है वो आदमी, वो क्राइम को खत्म कर सका है। और ये सारे गुण जो हैं वो बहन kumariselja में हैं। ये बात मैंने नोट करी है और देखी है और सौ प्रतिशत है। मैं आज आपको बताऊं, विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस एक तरफा चुनाव जीतेगी। इस प्रदेश की सीएम kumariselja जी होंगी। मैं दिखाऊंगा हालात किस प्रकार सुधरे होंगे। एक पेपर लीक हो जाए हमारी गारंटी।
हुड्डा साहब कहाँ गए?
हुड्डा साहब भी कांग्रेस में रहोगे,
लेकिन वो तो सीएम के चेहरे पर करें वो हैं और वो सबसे बड़ा चेहरा है, हुड्डा के बगैर कांग्रेस नहीं, हुड्डा चलेगा तो कांग्रेस खत्म हो जाएगी हरियाणा से। कांग्रेस का कोई जनाधार है, ये एक single person one man army, पिता पुत्र, मतलब वो पूरा मतलब उनका होल्ड है और जो कार्यकर्ता सब उनके साथ रहते हैं।
ऐसे
सेलजा वगैरह जो ये ग्रुप अलग है, इनकी कोई चलने वाली नहीं है, इनके धरातल पे कोई वो मतलब वगैरह वगैरह बातें चलती
है ही नहीं ग्रुप कांग्रेस में। कांग्रेस में ग्रुप नहीं है। यही तो मैं बताऊं बार बार है कि कांग्रेस के अंदर कंपटीशन हो सकता है एक नेता का एक नेता के साथ, और होना भी चाहिए, अच्छी बात है। कांग्रेस के सभी नेताओं का एक ही मकसद है कि कांग्रेस को आपने जिता के, अ, देश के अंदर राहुल गांधी जी को प्रधानमंत्री बनाना है। एक लक्ष्य सबका जब एक है, भाई कांग्रेस की सरकार बनानी है, सबका एक लक्ष्य है, तो गुट कैसे हो, गुट कैसे हो? कुछ नहीं है। ये तो एक बीजेपी का दुष्प्रचार है। कांग्रेस एकजुट थी, एकजुट है, मन्ना तो लागे को नहीं, एकजुट नहीं रहोगी। रही बात चौधरी bhupindersinghhooda, मेरे बड़े आदरणीय हैं हुड्डा साहब, और बहुत महान नेता भी हैं।
लेकिन फिर भी सीएम का चेहरा आपकी नॉलेज में वो सेलजा ही
देखो मैं बताऊंगा ना आपको, बहुत आदरणीय भी है, मैं उनका बड़ा मान सम्मान करता हूं, और आज एक छत्तर नेता भी कहलाते हैं हरियाणा के अंदर। लेकिन उम्र का हिसाब किताब भी होता है ना। देखो हुड्डा साहब ने दो योजना बहुत अच्छा राज कराया, और उनकी उम्र के हिसाब से अब, अब मैंने लगा भाई हाँ हाँ नहीं, अब उनको देखो सीएम तो यंग ही होना चाहिए ना, थोड़ा हिसाब से होना चाहिए, मैच्योरिटी भी होनी चाहिए उसके अंदर, और ज़्यादा उम्र हो जाए तो फिर वो मैं मानू हूँ भाई जिस
आराम करना चाहिए, उनका बेटा नहीं हो सकता।
भाई ये तो फिर वो खानदानी राज
हर बाप चाहेगा बेटा ही है सीएम बने,
नहीं, बाप तो चाहेगा ना जी। ये तो देखो,
क्योंकि पहले जवाहरलाल नेहरू, फिर इंदिरा गांधी, फिर राजीव गांधी, फिर सोनिया गांधी, अब राहुल गांधी, सारा पैटर्न कांग्रेस का चला।
देखो मैं आपने एक बात बताऊं, मैं चाहता कौन कौन नहीं है, मैं भी चाहूँ तड़के मेरा बेटा बन जाए, तड़के वो चाहोगा वो बन जाए, लेकिन जनता की आवाज़ जो है ना वो क्या है, आपने उसकी तो सुननी पड़ेगी ना। जनता की आवाज़ आज सेलजा जी हैं, इसीलिए जनता की आवाज़ सुननी पड़ेगी, और मजबूत भी है, और मैं उनको सबको मौका देना चाहिए।
लेकिन जनता की आवाज़ तो ये भी है ना, सोनिया गांधी राहुल गांधी को पार्टी छोड़ के बाहर होना चाहिए, कोई नए चेहरे को पार्टी में लेके आना चाहिए। उसके बाद बीजेपी कहीं सामने नहीं ठहरेगी और बीजेपी हवा में उड़ जाएगी कांग्रेस की आंधी में, अगर ये दोनों साइड किनार कर लेते तो पार्टी।
नहीं ऐसा थोड़ी है, ऐसा बात सुनो, वो अगर साइड किनारा कर देंगे तो कांग्रेस खत्म हो जाएगी।
ये तो बीजेपी वाले दुष्प्रचार कर रहे हैं ना,
या मानते हो उनके भरोसे चलिए?
सौ प्रतिशत है।
क्यों प्रणब मुखर्जी चले गए, वो भी डिजर्व करते थे, सीताराम केसरी चले गए, वो डिजर्व करते थे, ये सिंधिया राजस्थान के थे, युवा चेहरा, ये भी डिजर्व करते थे पूरा इंडिया के अध्यक्ष के तौर पर। जो भी बोलता है उसको बाहर कर देती है कांग्रेस, नहीं नहीं आप अध्यक्ष नहीं, मोह मोह छोड़ नहीं रहा वो सोनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी, और ये मोह नहीं छूटेगा तो पार्टी कैसे चल पाएगी?
ये आपने जो बात कही है, इस बात के अंदर को कभी झांक के देखे है भाई नेता क्यों गए? नेता को बीजेपी ने डराया है। ये बीजेपी ने डरा डरा के अपनी तरफ मिलाने लग रही है, तोड़ने का काम करने लग रही है बीजेपी। किसी भी पार्टी को तोड़ना बीजेपी के बाएं हाथ का काम है और बीजेपी सारे खेल को अच्छी प्रकार से खेलने लग रही है। आपने पता है जो नेता कांग्रेस के तोड़े हैं, बीजेपी चाहती है कांग्रेस खत्म हो जाए, लेकिन ऐसा होगा नहीं। इस प्रदेश और देश के अंदर काफी मजबूत है। मैं बताऊंगा ये लोकसभा में जीतेगी कांग्रेस गठबंधन इंडिया और एनडीए गठबंधन बुरी तरह हारने लग रहे हैं, इसलिए मोदी को दस्त लग रहे हैं।
अरे हमारे rathi साहब, हमारे साथ मनोज rathi खास बातचीत मौजूद हैं। जो व्यक्ति सेल्फ डिफेंस चुनाव नहीं लड़ सकता, दूसरों का सहारा लेना पड़ता है, और एक का नहीं कई लोगों का, यानी कि कई इंडिया गठबंधन, और इंडिया गठबंधन में जगह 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 से लोग उठा के और एक जगह इकट्ठा होके फिर वो चुनाव लड़ते हैं एक व्यक्ति के खिलाफ, तो फिर कौन सी कांग्रेस, कौन सा इंडिया गठबंधन, समझ में नहीं आ रहा। आप अकेले खुद अपने लेवल पे चुनाव नहीं लड़ सकते और कहते हैं कि हम एक तरफा माहौल है, एक तरफा आ रहे हैं, ये क्या चल रहा है?
देखो, इंडिया गठबंधन से ज्यादा तो इकट्ठे बीजेपी वाले ने कर सकता है, कर, कर रखे हैं। आप उनसे पूछो जाके, मोदी से पूछो, खट्टर साहब से पूछो, भाई आप, आप अकेले लड़ो, उनमें दम नहीं अकेले लड़ने का। वो तो कई दलों को इकट्ठा कर रखे। आपने देखा नीतीश को लेके आए, पता नहीं डराया कि को माल पानी दिया के गेम फिट कराया इनने, नीतीश को अपना में घुसा लिया। वहां से जयंत चौधरी को लेके आए। क्यों लेके आने लग रहा है मोदी? मोदी को खतरा हो रहा है। मोदी, मोदी जी दो सौ सीटों के आसपास घूम रहे थे, उसको दिक्कत आई इंडिया गठबंधन आने लग रहा है। इसलिए तो किसी नेता को डराना, आज तक कभी हिंदुस्तान में ऐसा हुआ है कि ईडी के डर से नेता शामिल होने लग रहे हैं? भाई शाम को आपका घर ईडी की रेड पड़ गई और सुबह आप बीजेपी में शामिल हो गए, ईडी की रेड घर चलेगी, दूर मत जाओ, आप चौधरी कुलदीप बिश्नोई पे लगा लो। चौधरी कुलदीप बिश्नोई के खिलाफ ईडी का लुकआउट नोटिस था। जब बीजेपी में गए वो, तो जाते ही वो नोटिस कहाँ गए भाई, वो एफआईआर कहाँ गई, गिरफ्तारी गिरफ्तारी खत्म, सारे मुकदमे साफ, अब विदेश में जाओ आओ कहीं कुछ करो, सारा मामला ओके हो गया। तो ईडी समझे नहीं, ईडी खींच के ले जाने लग रही है ना।
manojrathi मेरे साथ खास बातचीत मौजूद, नए परिवार में आके, कांग्रेस में आके manojrathi जी कैसा लग रहा है, कैसा फील हो रहा है, और अपनी पार्टी आम आदमी के खिलाफ बोलना पड़ेगा अब आपको।
साहब बीजेपी के खिलाफ तो बोलते ही है, अब अपनी पार्टी के खिलाफ भी बोलना पड़ेगा आपको। कैसा फील हो रहा है, कैसा सवाल है?
नहीं देखो, aamaadmiparty सही काम करेगी तो हमने की जरूरत है भी खिलाफ बोलने की। अच्छे काम करेगी तो हम अच्छा काम बीजेपी कर दे, हम तो उसके खिलाफ भी कौन बोला। लेकिन बैरी के आड़ अच्छा काम करने की बजाय चूना लगाने लग रहे हैं देश को, बेरोजगार भटकन लग रहे हैं। मैं बताऊं था छह तारीख वाला मामला में वहां रिजल्ट नहीं आवेगा, और अब ये चाहे कि अभी लग जाएगी आचार संहिता, बयालीस हजार नौकरियां अटकी पड़ी है। किन लोगों ने अटका रखी है? एक भी नौकरी बिना कोर्ट बिना लागती हो तो बेरोजगार युवा बड़े परेशान हैं। मैं तो खुल्लम खुल्ला कह चुका हूं कि मनोज राठी बेरोजगार युवाओं के साथ खड़ा है, राजनीति से ऊपर उठकर। अगर खट्टर साहब ये भर्ती नहीं करेंगे तो खुल्लम खुल्ला पूरे प्रदेश के अंदर युवाओं को लेके हम इनका जगह जगह विरोध करने का काम करेंगे। जो नौकरी नहीं दे सकती पार्टी, क्या हम उसकी बड़ाई मारा? इसीलिए जो अच्छा काम करेंगे वो कोई भी पार्टी करो, मनोज जो है दलगत राजनीति से ऊपर उठ के उनकी बड़ाई करने का काम करेगा। भाई साहब, चाहे नेता अच्छा काम करो, मैं नेता की बड़ाई मारूंगा, लेकिन जो अच्छा काम करेगा हमने दिखेगा उसकी बड़ाई मारेंगे, सारा देश ने मारनी चाहिए। मैं तो बार बार एक बात कहूं हूं आपने कि आज हम कांग्रेस में बहन kumariselja जी के नेतृत्व में हमने कांग्रेस ज्वाइन करी। क्यों ज्वाइन करी? क्योंकि हमने उनमें खूब अच्छे गुण लगे। कोई नेता के पास क्यों जाता है आदमी? नेता को जांच परख के जाता है ना, और नेता किसी कार्यकर्ता को लेता है तो उसको जांच परख के ही अपने साथ लेता है। तो उनने जांचा परखा, मैं उनका खरा उतरा। और हमारे कार्यकर्ताओं और हमारे साथियों ने जब फैसला करा इस बात का, तो बहन जी के साथ हमारे ठीक अपना ट्यून होगी और हम बहन जी के साथ अपने congressparty ज्वाइन करके और आगे पूरी लड़ाई लड़ेंगे। बहन जी को सीएम बनाने का हमारा फर्ज बनता है, हम उनके कार्यकर्ता है, नहीं बनता क्या फर्ज? भाई जिसका आप नमक पानी खाओ, क्या नमक पानी अदा करने का फर्ज नहीं बनता आपका?
अब चुनाव लड़ने का आपका इरादा है लोकसभा का या विधानसभा पे आएगी?
वो तो देखो, अब हम अपनी मर्जी से कुछ नहीं करेंगे। जब हम किसी पार्टी में पार्टी को अपना आपको समर्पित कर दिया तो पार्टी ने फैसला करना है। पार्टी जो चुनाव लड़वाओगे चुनाव लड़ेंगे, जो ड्यूटी लगाओगे वो ड्यूटी निभावांगे। कहीं ड्यूटी लगा दियो, मेरी एक बूथ पर ड्यूटी लगा दी तो मैं बूथ के ऊपर खड़ा मिलूंगा, एक गांव में ड्यूटी लगा दी एक गांव में खड़ा मिलूंगा, और कहीं हल्के में ड्यूटी लगा दी हल्के में खड़ा मिलूंगा। हम ईमानदारी से congressparty को ऊपर उठाने का काम करेंगे, हम ईमानदारी से congressparty की सरकार इस प्रदेश में बनाने का काम करेंगे। भाई साहब, है किसी को भी टिकट मिलो, मैं साफ कहना चाहूँ, किसी को भी टिकट मिलो, मनोज राठी उसकी हंड्रेड परसेंट मदद करेगा। चाहे हांसी से मिलो, चाहे लोकसभा की मिलो, चाहे विधानसभा की मिलो, हम उन उसको जिताने का काम करेंगे। हम उसको जितावांगे तभी तो सरकार बनेगी, या बिना किसी को जिताए बिना सरकार कैसे बनेगी?
चलो rathi साहब, बहुत लंबी चौड़ी बातचीत हो चुकी।
अब manojrathi जी आम आम आदमी को छोड़ के और कांग्रेस में ज्वाइन कर चुके हैं, काफ़ी वर्षों तक आम आदमी के साथ रहे, कंधे से कंधे मिला के चले। सारी बातचीत जो है manojrathi से हमारी हो चुकी है। क्यों पार्टी छोड़ के गए, मजबूरी मत जाना पड़ा ना, तो कभी केजरीवाल के साथ इनकी समय मिल पाए ना, जो प्रभारी लगा रखे हैं पाठक जी उनके साथ अभी के इनका तालमेल बैठ पाए ना, वो कभी समय देते हैं, मजबूरी वंश इनको पार्टी छोड़कर कांग्रेस में जाना पड़ा। अब ये तो समय बताएगा कितनी जल्दी manojrathi जी कोई कांग्रेस में आके बड़ा धमाका करने वाले हैं। लेकिन ये चाहते हैं कि kumariselja हरियाणा प्रदेश की मुख्यमंत्री बने और एकमात्र चेहरा वो हैं जो हर आदमी को, हर बिरादरी को, हर जगह बहुत अच्छी मुख्यमंत्री साबित हो सकती हैं। कांग्रेस की एकमात्र लीडर को ये चाहते हैं कि मुख्यमंत्री। rathi साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है, आपका कीमती समय लिया, आपसे बातचीत की और आपकी पार्टी में गए और लोगों को पता चला कि manojrathi आखिर चले क्यों गए, वजह क्या रही है, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद जी भाई साहब।
तो इस बारे में आप क्या सोचते हैं सभी इन बातों के साथ मैं munnalamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ haryananews24। नमस्कार, जय हिंद।